Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जैसा कि आप लोग को पता है, मैंने अपडेट करके भी बताया था कि FCI के जो नोटिफिकेशन है जल्द ही आपको देखने को मिल सकते हैं और उसके रिगार्डिंग एक और अपडेट है कि नोटिफिकेशन कब आने के चांसेस हैं वो भी बताऊंगा। और बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन था EXAM PATTERN को लेकर और लेवल को लेकर, और असिस्टेंट ग्रेड थ्री और मैनेजर में, अ, क्या, न, मतलब अंतर है, उसके EXAM PATTERN क्या रहते हैं, और भी बहुत सारे डाउट्स थे एज criteria को लेकर, तो उसमें से मैक्सिमम डाउट्स मैं इसमें क्लियर कर दूंगा। और इसके अलावा अगर आपके मन में इस वीडियो देखने के बावजूद अगर आपके न, में कोई डाउट रह जाते हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। और आज मैं क्या करूंगा, शाम में एक सेशन लाइव आ जाऊंगा और उसमें जितने भी डाउट्स होंगे आपके तो वो मैं आपको लाइव बताऊंगा। जो भी डाउट्स होंगे आप पूछ सकते हो। और इस कमेंट बॉक्स में अगर आप ड्रॉप कर देते हो क्वेश्चंस को तो सेपरेट मैं वीडियोस बनाकर भी आप लोग के लिए मैं लेके आऊँगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कोई भी डाउट रह जाए तो आप इसमें कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ड्रॉप कर दो। सबसे पहले FCI EXAM को लेके मैं बता दूं कि FCI EXAM जो है <clears throat> डिफरेंट कैटेगरीज में होते हैं। कैटेगरी थ्री जो होता है वो AG3 यानी कि असिस्टेंट ग्रेड थ्री, उसमें असिस्टेंट की जॉब है, स्पेशली क्लरिकल जॉब होती है। उसके बाद फिर कैटेगरी टू में मैनेजर लेवल के जॉब आते हैं जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग हो करके आता है वैकेंसी। और कैटेगरी वन एजीएम का वैकेंसी जाती है जो प्रीवियस ईयर में आपको देखने को मिला था 2021 में असिस्टेंट जनरल मैनेजर की जो वैकेंसीज आई थी। और FCI AG3 specially assistant grade three की बात करेंगे और मैनेजर की बात करेंगे। असिस्टेंट ग्रेड थ्री का जो एग्ज़ाम था और मैनेजर का, वो इससे पहले 2019 में देखने को मिला था। 2019 में भी फरवरी के आसपास आपको 28 या उन, फरवरी को, 28 फरवरी है मुझे ठीक से याद नहीं है, शायद 28 फरवरी या 1 मार्च के आसपास इसके नोटिफिकेशन देखने को मिली थी। और <clears throat> 2019 में असिस्टेंट ग्रेड थ्री और मैनेजर दोनों की एग्जाम्स हुए थे। और असिस्टेंट ग्रेड थ्री के जो पोस्ट होता है उसमें बहुत सारे वेरियस पोस्ट, पोस्ट्स आती हैं, जैसे कि assistant grade three general, assistant grade three depot, assistant grade three technical, assistant grade three accounts, बहुत सारी, अ, पोस्ट इसमें देखने को मिलती है। तो जनरली बहुत जो ह्यूज नंबर में जो स्टूडेंट्स हैं, अ, मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए अप्लाई करते हैं जनरल और डिपो के लिए। तो सबसे पहले मैं आज बता दूं कि इसका जो EXAM PATTERN, सबसे पहले EXAM PATTERN की बात करते हैं, फिर मैं आपको उसका पे स्केल भी दिखाऊंगा। EXAM PATTERN assistant grade three और मैनेजर का जो प्रीलिम्स एग्जाम होता है, जैसा कि बैंक के एग्जाम्स देखे जाते हैं सेम पैटर्न इसमें फॉलो किया जाता है। एक्चुअली चूंकि एग्जाम आईबीपीएस कंडक्ट करवाती है तो EXAM PATTERN भी बैंकिंग की तरह देखने को मिलता है। पहला जो प्रीलिम्स होगा दोनों का, वो English thirty marks thirty questions आपको ट्वेंटी मिनट्स दिए जाएंगे सेक्शनल, और फिर रीजनिंग के लिए भी thirty questions, thirty sorry thirty five questions, thirty five marks, twenty minutes, और मैथमेटिक्स के लिए भी thirty five questions, twenty minutes और थर्टी फाइव मार्क्स के लिए दिए जाएंगे। यानी कि इंग्लिश थर्टी क्वेश्चंस, रीजनिंग और मैथ थर्टी फाइव क्वेश्चंस और सभी के, के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स आपको सेक्शनली देखने को मिलेगा। यही सेम पैटर्न मैनेजर के लिए भी प्रीलिम्स के लिए देखने को मिलता है। आप मेंस की बात करते हैं, मेंस में चार सेक्शंस आते हैं। पहला आपको क्वांट देखने को मिलेगा, जिसमें मैथमेटिक्स, सेकेंड रीजनिंग, थर्ड आपको जनरल अवेयरनेस देखने को मिलती है, और इसमें बैंकिंग थोड़े कम रहते हैं लेकिन जनरल अवेयरनेस और स्टैटिक पोर्शन काफ़ी पूछे जाते हैं, और लास्ट कंप्यूटर अवेयरनेस भी इसमें देखने को मिलता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें कंप्यूटर अवेयरनेस भी देखने को मिलता है। सेम पैटर्न मैनेजर का भी फॉलो किया जाता है। असिस्टेंट ग्रेड थ्री का जब अगर कोई स्टूडेंट मेंस क्वालिफाई कर जाता है तो अगर आपका स्किल टेस्ट वाला पोस्ट है तो आपके स्किल टेस्ट होंगे। जनरली जनरल और डिपो पोस्ट में स्किल टेस्ट नहीं होता। अगर आप मेंस क्वालिफाई कर देते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया जाता है और आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। और मैनेजर के लिए क्या होता है, जब आपका मेंस क्वालिफाई होता है तो इसमें एक इंटरव्यू भी होती है। थर्ड फेज जो इसका एग्जाम होता है वो इंटरव्यू का होता है। उसके बाद फिर फाइनल रिजल्ट, इंटरव्यू आने के बाद जो फिर मेरिट बेसिस पे जिनका सिलेक्शन होता है फिर उनको बुला लिया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तब उनका सिलेक्शन होता है। यानी कि मोटा मोटी अगर देखें तो असिस्टेंट ग्रेड थ्री और मैनेजर का जो है प्री और मेन सेम होता है, और एक्चुअली मैनेजर पोस्ट कैटेगरी टू की पोस्ट है तो इसमें एक एग्जाम इंटरव्यू का ऐड हो जाता है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि इसके एज criteria क्या होता है और एग्जाम लेवल। जी हाँ, एग्जाम लेवल की अगर मैं बात करूं असिस्टेंट ग्रेड थ्री का तो बिल्कुल आईबीपीएस क्लर्क से नीचे मैथ रीजनिंग का लेवल आप आरआरबी क्लर्क का रख सकते हो। और आ, मैं हाँ, अगर बिहार कोऑपरेटिव बैंक का अगर किन्होंने एग्जाम दिया होगा तो सेम लेवल आप असिस्टेंट ग्रेड थ्री के लिए आप रख सकते हो। लेवल बहुत इजी रहता है, ज़्यादा टफ नहीं रहता है, स्कोर आप अच्छे से कर सकते हो। मैनेजर की बात करूँ तो एसबीआई क्लर्क का लेवल आप इसको मैनेजर में आ, देखने को मिल सकता है, ये भी ज़्यादा टफ नहीं होता है क्योंकि असिस्टेंट ग्रेड थ्री और मैनेजर का मैंने प्रीवियस 2019 में एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था तो मुझे पता है कि क्या इसके एग्ज़ाम लेवल देखने को मिलते हैं। और सबसे पहली बात, अगर हम ग्रेड पे की बात करें और एज criteria की बात करें तो ये मैंने नोटिफिकेशन से एक क्लिप लिया है। असिस्टेंट ग्रेड, इसमें बहुत सारी पोस्ट आती है, junior engineer civil, electrical mechanical engineering, steno grade two, स्टेनो वगैरह में आपको टाइपिंग मांगे जाते हैं, assistant grade two Hindi, typist Hindi. तो जनरली हम लोग असिस्टेंट ग्रेड थ्री और जनरल और अकाउंट्स की अगर मैं बात करूं और डिपो की बात करूं तो उसका जो स्केल पे है नाइन्टी थ्री हंड्रेड से बाईस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये, यानी कि तिरानवे सौ से बाईस हज़ार नौ सौ चालीस के बीच में इसका स्केल पे है। और ये अब नई न्यू नोटिफिकेशन में क्या चेंजेस होते हैं वो देखने वाली बात होगी। एज criteria की बात करूँ तो assistant grade three general accounts और डिपो के लिए मैक्सिमम एज 27, उससे ज़्यादा आप हैं तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, 27 एज तक आप इसके लिए क्वालिफाई मतलब आप भर सकते हैं। अगर आपका कैटेगरी ओबीसी एससी एसटी में आती है तो आपको जो रिलैक्सेशन मिलती है तीन साल और पाँच साल का, तो फिर आप इसमें एड ऑन करके अपने आप को देख सकते हैं। जनरल के लिए, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए मैक्सिमम एज सत्ताईस साल है assistant grade three general depot और अकाउंट्स के लिए। और सैलरी की अगर मैं बात करूँ तो मोटा मोटी असिस्टेंट ग्रेड थ्री में काफ़ी अच्छी हैंडसम सैलरी मिलती है, लगभग पचास पचपन के आसपास, फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आपको सैलरी मिलती है और बहुत सारे जो फैसिलिटीज़ हैं इसमें देखने को मिलते हैं। असिस्टेंट ग्रेड थ्री की बात हो गई। अब मैनेजर की अगर मैं बात करूं तो पिछले बार जब नोटिफिकेशन आया था तो इनका स्केल पे स्केल जो था वो चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक इसका स्केल पे था और इसमें मैक्सिमम एज जो है अट्ठाईस साल माना मांगा जाता है, यानी कि आप अट्ठाईस साल के अगर आप हो गए तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। आप मतलब इसमें उस समय अगस्त के आसपास इसकी वैकेंसी आई थी मैनेजर की, तो एक अगस्त 2019 तक 28 इयर्स मांगा गया था, तो 28 साल मैक्सिमम और मिनिमम आप मिनिमम तो एक्चुअली सब क्वालिफाई कर ही जाते हैं, उसको फुलफिल कर लेते हैं। तो 28 साल से ज़्यादा अगर आपका है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। हाँ, ओबीसी एससी एसटी के लिए फिर रिलैक्सेशन इसमें आप एड ऑन कर सकते हो। तो ये थी बात। और इसकी भी अगर सैलरी की बात करूँ तो बहुत अच्छी सैलरी मैनेजर में आप अप्रॉक्स में मान के चलो कि 85,000 90,000 के आसपास आपको सैलरी मिलती है और काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है और बहुत अच्छी जॉब है FCI को। और कोविड के बाद तो इसकी जो मांग है वो काफ़ी बढ़ गई है। तो ये असिस्टेंट ग्रेड थ्री और क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो जो भी बच्चे जिन्होंने भी अगर ग्रेजुएट ग्रेजुएशन किया हुआ है या बीटेक किया हुआ है तो वो आप इस फॉर्म को फुलफिल <clears throat> करते हैं, उसके criteria को आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, चाहे वो असिस्टेंट ग्रेड थ्री का हो या मैनेजर का हो। हाँ, अगर इसका नोटिफिकेशन आता है और कुछ बच्चों का अपेयरिंग में रहते हैं तो मैं बता दूं कि इनके नोटिफिकेशन एग्ज़ाम फॉर्म जब एप्लीकेशन फिल हो किया जाता है तो उस समय नोटिफिकेशन में देखा जाएगा कि क्या चेंजेस है। पिछले बार जब तक फॉर्म फिलअप का प्रोसेस चला था, अगर उस समय तक आपका पब्लिशिंग डेट में मार्कशीट आपके पास आ जाती है तो आपका रिजल्ट पब्लिश कर दिया जाता है, तो आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। तो <clears throat> इस बार क्या नया किया जाएगा तो उस पर बात हम लोग करेंगे। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और maximum age assistant grade three के लिए जनरल के लिए 27 इयर्स और मैनेजर के लिए 28 इयर्स रखा जाता है।
तो ओवरऑल EXAM PATTERN भी बैंकिंग पैटर्न का देखने को मिलता है। <clears throat> सॉरी फ्रेंड्स, और एग्ज़ाम का लेवल जो है इजी टू मॉडरेट प्रीलिम्स में और मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट मेंस में देखने को जनरली मिलता है। तो आई होप आप लोगों को जो भी डाउट्स हों क्लियर हो गए होंगे और काफ़ी अच्छी जॉब है। और अभी से आप लोगों को, अब हाँ, कुछ बच्चों का <clears throat> दिमाग में है कि सर मेरा टारगेट FCI EXAM ही है और कौन सा मॉक दूं, तो आपको मैं बता दूं प्री लेवल का अगर आप आईबीपीएस क्लर्क की मॉक देते हैं तो डेफिनेटली वो सफिशियंट है FCI EXAM को क्वालिफाई करने के लिए। और मेंस के लिए आप जो भी बैंकिंग का मेंस का एग्ज़ाम्स हैं, अगर आप उसको उसके मेंस के सेट बनाते हो तो भी ये काफ़ी सफिशियंट है इस एग्ज़ाम को निकालने के लिए। बशर्ते अगर आप आईबीपीएस क्लर्क या <clears throat> एसबीआई क्लर्क के एग्ज़ाम्स के मेंस के सेट बना रहे हो तो उसमें कंप्यूटर अवेयरनेस का जो क्वेश्चन है वो ना के बराबर देखने को मिलता है। <clears throat> उसके लिए आपको कंप्यूटर अवेयरनेस अलग से बनाना होगा। हाँ, आरआरबी पीओ का अगर आप बनाते हो तो वहाँ पे आपको कंप्यूटर अवेयरनेस मिल जाएगा, आरआरबी क्लर्क का भी तो कंप्यूटर अवेयरनेस मिल जाएगा। तो उसके हिसाब से FCI का एग्ज़ाम का एकदम एग्जैक्ट लेवल आपको देखने को मिलेगा। वहाँ बशर्ते क्या होगा, आरआरबी में आप हिंदी ऑप्ट ना करके इंग्लिश बनाना, तो फिर ये सेम टू सेम इसके EXAM PATTERN को वो फॉलो करेगा। तो आई होप आप लोगों को ये बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों। और भी अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर ड्रॉप करें और मैं देखता हूँ सुबह शाम में आप लोगों के लिए एक लाइव सेशन जरूर लेके आऊँगा। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो और जल्द ही ये नोटिफिकेशन आप लोग को देखने को मिलेगा, तो जम के तैयारी कीजिए। और जैसे ही कुछ अपडेट आता है तो मैं आप लोग को बताता हूँ। हाँ, एक अपडेट FCI EXAM की <clears throat> कि नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द हो सकता है 28 फरवरी के बाद या 28 फरवरी के आसपास, आ, मतलब एक दो दिन में <clears throat> भी आने की काफ़ी चांसेस हैं, तो रेडी रहिए आप लोग और इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहिए। कोई भी कमेंट में अगर कोई डाउट हो तो कमेंट में आप ज़रूर अपने कमेंट ड्रॉप कीजिए। मैं सभी के कमेंट को लेकर जो भी डाउट्स होंगे मैं उसके लिए वीडियो भी बना दूंगा और लाइव में भी आकर उसको डिस्कस करूंगा। Thank you for watching, keep watching our videos.